नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले state bank ऑफ इंडिया के बारे में। अगर आप लोग भी यहाँ पर अपना एक state bank ऑफ इंडिया में अपना अकाउंट ओपन कर रहे हैं या आपका पहले से ही खाता है, अगर आप लोग अपना उसमें आधार लिंक नहीं कराए, दोस्तों यहाँ पर आधार लिंक किसको कहा जाता है, आप यहाँ पर आधार लिंक कराते हैं तो अपना बैंक से आप किसी भी सीएसपी संचालक या पर किसी प्राइवेट यहाँ पर दुकान पर आप आधार कार्ड से अपना रुपया निकासी और पैसा भी चेक कर सकते हैं, उसको उसी को यहाँ पर आधार लिंक कहा जाता है। अगर आप लोग अपना बैंक में अभी तक आधार लिंक नहीं कराए तो किस प्रकार से आप ऑनलाइन बिना बैंक जाए हुए आप अपने मोबाइल फोन से अपने बैंक में आधार कार्ड को लिंक करा सकते हैं, तो किस प्रकार से करना है तो आप इस वीडियो में बने रहे। इस वीडियो में हम आपको लाइव आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाने वाले हैं। दोस्तों मेरा नाम है Dilkhush, आप देख रहे हैं Online Dilkhush YouTube channel. अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी पर ऑल प्रेस कर दे ताकि हमारा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों इस कमाल वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन से state bank ऑफ इंडिया में आधार लिंक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन का होम स्क्रीन पे आ जाना है। आने के बाद आपको क्या करना है, अपना जो क्रोम है उस क्रोम को आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है एस बी आई, ये लिख के आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने जो फर्स्ट में आता है state bank of India, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह सा पर्सनल बैंकिंग और लॉगिन का बटन शो करेगा। आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से कंटिन्यू टू लॉगिन का ऑप्शन शो करेगा। आपको कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगा जा रहा है। अगर आपको आप लोग अपना यूजर नेम पासवर्ड नहीं बना है तो उसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा किस प्रकार से यूजर नेम पासवर्ड बनाया जाता है। नहीं तो आप यहाँ पर देखिए new user register here activate, इस पर क्लिक करके अपना इसमें यूजर नेम और पासवर्ड बना सकते हैं। तो हम अपना यूजर नेम और पासवर्ड बना यहाँ पर जो बना है उसको डालते हैं और ये जो यहाँ पर खाली बॉक्स है इस कैप्चा को यहाँ खाली बॉक्स में फिलअप करके लॉगिन वाले बटन पर हम क्लिक कर देते हैं। पर देख सकते हैं जो भी मेरे मोबाइल से रजिस्टर है यहाँ पर बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर उस पर एक ओ टी पी गया है वन टाइम। हम क्या करेंगे उस ओ टी पी को फिलअप करके हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही O T P fill fill up करके सबमिट करेंगे तो इस तरह से हम लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपको क्या करना है, इस थ्री लाइन पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं थ्री लाइन शो करेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सामने बहुत सारा ऑप्शन शो करता है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो करेगा ई सर्विस का, आपको इसी ई सर्विस पे क्लिक करेंगे। ई सर्विस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस सर्विस में जितना भी state bank ऑफ इंडिया में सर्विस दिया होगा सारा सर्विस यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर सबसे नीचे आइएगा, आपको यहाँ पर एक सर्विस शो करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं ए ई पी एस सर्विस। दोस्तों यहाँ पर ए होता है आधार इनेबल पेमेंट। यहाँ पर देख सकते हैं आपको ए ई पी एस सर्विस पे क्लिक करेंगे। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अभी प्रोसेसिंग ले रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर कुछ सेकेंड वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये सभी ए पी एस सर्विस आपका सी I F number show हो जाएगा आपके बैंक का। बोल रहा है प्लीज़ सेलेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं registration, de registration, modification, inquiry. अगर आप अभी तक अपना यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना आधार लिंक नहीं करा है तो आपको रजिस्टर सेलेक्ट करना है। अगर अपना आधार लिंक हटाना चाहते हैं तो डी रजिस्टर सेलेक्ट करेंगे। अगर अपना यहाँ पर आधार लिंक को मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, मॉडिफाई करना चाहते हैं, तो कुछ भी करेक्शन करना चाहते हैं तो आप मॉडिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। अगर आप उसका इंक्वायरी करना चाहते हैं तो इंक्वायरी पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हम रजिस्टर पे क्लिक करते हैं और सबमिट पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने पर देख सकते हैं dear customer you have already register for this service. जो यहाँ पर मेरा आधार जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मेरा पहले से ही रजिस्टर है तो मेरा इस तरह से बताएगा। अगर आप लोग का पहले ही रजिस्टर होगा तो इस तरह से बताएगा ऑलरेडी रजिस्टर। अगर आपका कैसे यहाँ पर अगर रजिस्टर नहीं रहेगा तो आपको कैसे करना है वो भी हम आपको बताते हैं। जैसे आप रजिस्टर सेलेक्ट करके सबमिट करेंगे तो इस तरह से आपका आधार नंबर शो हो जाएगा, आपका अकाउंट नंबर शो हो जाएगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन शो करेगा ऑन अस और ऑफ अस फ्लैग। इस पर देखिए, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन शो करता है। पहले आप इसका मतलब समझिए। ऑन अस का मतलब है यहाँ पर जो स्टेट बैंक ऑफ सीएसपी है वहीं से अपना सिर्फ रुपया निकाल सकते हैं। और यहाँ पर ऑफ अस का मतलब है कि यहाँ पर ऑन अस और ऑफ अस का मतलब है किसी प्राइवेट कंपनी जैसे आधार से निकासी करता है वहाँ भी आप निकासी कर सकते हैं। तो आप ये ऑन अस और ऑफ अस दोनों ये सेलेक्ट कर लीजिए क्योंकि दोनों में आपको निकासी करना है। और फिर यहाँ पर देख सकते हैं APS on us limited, यहाँ पर अपना जो बैंक सीएसपी है उसमें अपना एक बार में आप अपना बैंक से एक दिन आप तीस हज़ार निकाल यहाँ पर निकाल सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर तीस हज़ार निकाल सकते हैं। वही है यहाँ पर देख सकते हैं आप जो यहाँ पर आधार से निकासी करेंगे तो एक दिन में आप दस हज़ार निकासी कर सकते हैं आधार से। फिर आपको सबमिट पे क्लिक करेंगे और इस तरह से नो डाटा अपडेट इस तरह से हम ओके पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है पर सबमिट कर देना है क्योंकि मेरा पहले ही ऑलरेडी सबमिट है, इस वजह से हम सबमिट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि मेरा ऑलरेडी बता रहा है। तो आपको इस तरह से अपना सेट कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको तीस हज़ार दीजिएगा, यहाँ पर आपका यहाँ पर तीस हज़ार रहना चाहिए तो यहाँ पर हम तीस हज़ार कर देते हैं। तीस हज़ार करने के बाद आपको यहाँ पर दस हज़ार आएगा और सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आधार रजिस्टर मोबाइल पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को फिलअप करके सबमिट करेंगे तो आपका आधार लिंक सक्सेसफुली हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर चौबीस घंटे के बाद आप अपना यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपना आधार से पैसा निकासी किसी भी प्राइवेट कंपनी में आप कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर हम प्लीज़ सेलेक्ट इंक्वायरी पे क्लिक करके कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ से अपना हम इंक्वायरी कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा एपीएस लिमिट मेरा दस हज़ार है और एपीएस यहाँ पर जो एपीएस ऑन अस लिमिटेड मेरा तीस हज़ार है, यहाँ पर जो मेरा एक्टिव है इस तरह से आपका बताएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, आप घर बैठे अपना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना आधार लिंक इस प्रकार से कर सकते हैं। दोस्तों ये आधार लिंक है, आधार डीबीटी लिंक अलग होता है, आपको आधार लिंक करना है तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं ऑनलाइन। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।